Hello everyone, I am Anshu Agarwal और आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे आई एम बैंगलोर सीरीज, है ना। इसमें आज हम लोग पार्ट वन देखेंगे और टेन क्वेश्चंस कवर करेंगे। हर पार्ट में मैंने जैसा कि पहले भी कहा था eight nine ten eleven approx questions cover करेंगे ताकि आपके ऊपर ज़्यादा लोड ना आए और धीरे धीरे एटीन अप्रॉक्स पार्ट्स आएंगे, आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। और इस बार हमने एक थोड़ा सा चेंज किया है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इस बार हम आपको इसकी पीडीएफ भी क्वेश्चंस की प्रोवाइड करेंगे, तो जिनको पता है उनके लिए तो अच्छी बात है, और जिनको नहीं पता वो हमारी वेबसाइट पे जाइएगा W W W dot cat I P mat dot com slash M B A, है ना। डिस्क्रिप्शन पे भी इसकी लिंक मिल जाएगी आपको, ठीक है। या ये वेबसाइट तो मैंने लिखी थी, इनके डिस्क्रिप्शन का भी चेंज हो जाए तो, है ना। यहाँ पे जाके आप लोग इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, और अगर आपकी इच्छा हो, ये आपके ऊपर है पूरा, ठीक है, तो आप इसकी आंसर की हमें सेंड कर सकते हो ताकि आपको पता चल जाए कि आपके कितने सही कितने गलत जा रहे हैं, या आप हमें भी अपना अपडेट दे सकते हो कि हमारी ऐसी प्रिपरेशन चल रही है, ठीक है। तो आप हमें भेजोगे ये C R E A T O R S creators double two zero six at the rate Gmail dot com. और मेरा पर्सनल सजेशन है कि पहले पीडीएफ खुद सॉल्व करना, उसके बाद ही ये वीडियो देखना। हर पीडीएफ में यही करना, तो आपके परसेंटाइल बहुत अच्छे इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट अपन ने वीडियो ओपन किया और सीधे सॉल्यूशन देखना चालू कर दिया, इसलिए हम लोग इस बार पीडीएफ भी प्रोवाइड कर रहे हैं इसकी, ठीक है। तो बहुत ध्यान से आप लोग ये चीज़ कर सकते हो। और हाँ, काफ़ी बच्चे कैट थ्री हंड्रेड का पूछ रहे हैं, तो वो कैट की एक महीने पहले ही हम लोग लॉन्च करेंगे, तो उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में अभी मत पूछिएगा, ठीक है। और हाँ, ये तो आई एम बैंगलोर सीरीज़ है, और अगर आपको CAT, XAT, I F T इन सब के सॉल्यूशंस देखने हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके वो भी देख सकते हो, है ना। कैट और सब टफ से टफ क्वेश्चन के बहुत ईजी सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। और हाँ, इतनी सारी चीज़ें कर रहे हैं तो इस चैनल को ही ब्रांड बनाओ यार, बहुत टाइम हो गया ब्रांड बने हुए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो, कमेंट किया करो ताकि वीडियोस और भी ज़्यादा पॉपुलर हो। फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। Let d be a recurring decimal of the form d is equal to point a one a two a one a two a one a two and so on. A one और ए टू जीरो से नाइन तक बिलोंग करते, further at most one of them is zero, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें से एक जीरो होगा। Which of the following number necessarily produces an integer when multiplied by d, है ना। इसमें से किसी रिजल्ट हमें मल्टीप्लाई ऐसा करना है डी से कि रिजल्ट इंटीजर मिल जाए। बहुत इजी क्वेश्चन है, इस लॉजिक पे कई एग्जाम क्वेश्चन पूछ चुके हैं। देखो ये तो हमने पढ़ा ही होगा नंबर सिस्टम में बेसिक में। ए वन ए टू अगर बार बार रिपीट हो रहा हो तो उसके ऊपर ऐसा साइन लगा दिया बार, यानी A one A two A one A two, और टू टाइम्स में रिपीट हो रहा है तो आप इसी इक्वेशन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो hundred D is equal to क्या हो जाएगा, A one A two point A one A two A one A two A one A two. अब ये इक्वेशन अगर वन बोली, ये इक्वेशन अगर टू बोली, इक्वेशन टू में से वन को माइनस कर दो, तो ninety nine D Is equal to A one A two आ जाएगा। अच्छा ये तो इंटीजर आ गया, तो डी की वैल्यू क्या आ गई, A one A two upon ninety nine. अगर किसी ऐसे नंबर से डी को मल्टीप्लाई करना है कि रिजल्ट क्या है इंटीजर, तो वो 99 का मल्टीपल होना चाहिए, साफ दिख रहा है। तो देखो 18 नहीं है, 108 नहीं, 99 टू ज़ा 198 होता है, ऑप्शन सी लगा दो। 288 भी 99 का मल्टीपल नहीं होगा, सिंपल था, तो ये तरीका ध्यान रखना। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद है बन गया होगा। देखो एक्स वन पे वाई फोर है, देन एट हुआ, कितने से इंक्रीमेंट हो गया, फोर से, देन फोर्टीन हो गया, सिक्स से इंक्रीज हो गया, देन एट से, देन टेन, देन ट्वेल्व। अच्छा फोर सिक्स एट टेन, ये डिफरेंस भी बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब है लीनियर इक्वेशन तो नहीं होगी। ठीक है, तो ए ऑप्शन तो वैसे ही गया। और देखो एक्सपोनेंशियल तो एक्सपोनेंशियल ही बढ़ जाता है, है ना, तो ये एक्सपोनेंशियल भी दिख रहा है इसमें, लीनियर भी, ये भी नहीं होगा। ओरल आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, यानी आंसर बी या डी होगा, नॉर्मली डी होता नहीं है, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी। कई बार आप इसमें तुक्के लगा सकते हो अगर टाइम कम हो तो, लेकिन ये सब लॉजिकल तुक्के होते हैं। लेकिन हाँ, अभी तो हम लोग डिटेल में कर रहे हैं एक एक चीज़, तो मैं इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ आपको। ठीक, तो इतना समझ में आ गया, लीनियर तो होगा नहीं, एक्सपोनेंशियल होगा नहीं, तो सीधे हम लोग बी ऑप्शन को ही चेक करेंगे। तो अगर चेक भी करना है और एग्जाम में टाइम बचाना है तो बी चेक कर लो, क्योंकि अगर बी हो गया तो ठीक है लगा देंगे, नहीं तो डी लगा देंगे। ठीक, अब देखो x is equal to one पे वाई क्या है, फोर, इन्हें वाई की जगह फोर लिख दो, एक्स की जगह वन रख दो इस इक्वेशन में, तो a plus B plus C आ जाएगा। ये इक्वेशन वन बोल देते हैं। एक्स की जगह टू पे वाई क्या हो जाएगा, एट, ये क्या हो जाएगा, a plus two B plus three, two रखा है ना, टू का square four C, equation two. X के थ्री पे वाई क्या आ जाएगा, फोर्टीन। थ्री क्यों रखे हैं हम लोग थ्री पॉइंट्स, क्योंकि थ्री अननोन्स हैं तो थ्री इक्वेशन तो हमें चाहिए रहेंगी। ठीक है, तो a plus three B plus three का square nine C, equation three. Equation two में से वन को माइनस कर दें, ए कैंसिल हो जाएगा, तो b plus three C is equal to eight minus four four. अब थ्री में से टू को माइनस कर देते हैं, तो ऐसे cancel, three B minus two B, B plus five C इस बार आ जाएगा, फोर्टीन माइनस एट सिक्स। अब इस बार इसमें से इसको माइनस कर दो, तो बी से B cancel, two C is equal to two, then C की वैल्यू आ गई वन, सी वन आ गया, तो A is equal to B is equal to C is equal to कर लिखना है, तो सी वन आ गया। सी वन कहीं भी रख दो तो सिक्स माइनस फाइव वन या फोर माइनस थ्री भी वन, बी भी वन आ जाएगा। अब देखो वन और वन टू, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर माइनस टू, यानी ए क्या आ गया टू। यानी फाइनली इक्वेशन क्या हो जाएगी, y is equal to two plus x plus x square.
ठीक है, और चेक करके देख लें, फोर पे ट्वेंटी टू आना चाहिए तो एक्स को फोर रख दो, फोर फोर ज़ा sixteen plus four plus two, twenty two आ गया, तो सही भी हुआ। ठीक है, क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी। ठीक है, चेक करना हो तो इसी तरीके से आप ए और सी ऑप्शन को भी चेक कर सकते हो, उसमें सेटिस्फाई नहीं करेगा। क्लियर। अगला थर्ड क्वेश्चन, इस टाइप के तो खूब प्रैक्टिस हो गई होगी आपकी। ए वन वन दिया हुआ है, इस इक्वेशन में एन की जगह वन रख दो, तो ए वन हमारे पास क्या है वन। अब देखना एग्जाम में करने का तरीका बताता हूँ, एन की जगह वन रखो तो A two is equal to twice of A one, A one क्या है वन, अच्छा स्टेप बाय स्टेप करा देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा टू प्लस फाइव सेवन, एक आध और लिख लेते हैं, A three is equal to twice of A two, seven to ज़ा फोर्टीन प्लस फाइव नाइनटीन, अब डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ए फोर भी लिख लो, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट है ना, प्लस फाइव फोर्टी थ्री। अब देखो इस किसी ऑप्शन से मिलाने की कोशिश करना, ठीक है। अच्छा वन कैसे आ सकता है, फाइव माइनस सिक्स तो माइनस वन हो जाएगा, सिक्स माइनस फाइव वन हो सकता है, सिक्स प्लस फाइव ये टू की पावर को भूल जाओ क्योंकि एक एक हंड्रेड में ये नाइन्टी नाइन ले रहे हैं, तो फर्स्ट में तो टू की पावर जीरो हो जाएगी, है ना, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ऑप्शन डी लगा दो। ऊपर से क्या होगा अब देखो समझाता हूँ, देखो ये ऐसा हो गया, यानी ए एन अगर मुझे लिखना है तो ये होगा सिक्स इंटू ए की power n minus one, oh sorry two की power n minus one minus five. Check करके देख लो, एन वन रखेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, six minus five one, N की जगह टू रखो, two minus one six to ज़ा ट्वेल्व माइनस फाइव सेवन, एन की जगह थ्री रखो, three minus one two, two square four, six four ज़ा twenty four minus five nineteen. तो इस तरीके से ऑप्शन से इस टाइप के क्वेश्चन विद इन वन मिनट किए जा सकते हैं। ठीक है, ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कुछ कमेंट कर देना। फोर्थ क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चंस में भी आपकी प्रैक्टिस होगी। जब भी ऐसा क्वेश्चन दिख जाए सबसे पहले तो आप A square minus B square का फॉर्मूला लगाओ, A minus B two minus one one, two plus one three, plus one upon four minus one three, four plus one five, plus one upon six minus one five, six plus one seven, twenty minus one nineteen, twenty plus one twenty one. इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो टू टू का डिफरेंस है तो वन बाई टू बाहर निकाल लो, जितने का भी डिफरेंस है वो चीज़ बाहर निकाल लो, है ना। अब इधर की फर्स्ट टर्म लिख दो इन्हें वन अपॉन वन माइनस इधर की last term one by twenty one. हमारे वीडियो कोर्स में मैंने इसका पूरा डेरिवेशन भी कराया हुआ है, ठीक है, एग्जाम में, लेकिन हमें जल्दी जल्दी अब करना है तो अब सट सट करते हैं। तो twenty by twenty one अपॉन में टू तो था ही, तो फाइनली क्या आ गया ten by twenty one. Easy था, ऑप्शन सी। ठीक है, ये तरीका ध्यान रखना। ये अगर एपी में सीरीज हो तो कॉमन डिफरेंस बाहर निकालो, फिर वन अपॉन इसकी फर्स्ट टर्म और इधर से लास्ट टर्म माइनस में। ठीक, याद रखना, नोट्स जो भी बना रहे हो उसमें ऐड कर लेना। Fifth question, A truck traveling at 70 kilometer per hour uses 30% more diesel to travel certain distance than it does when it travels at a 50 kilometer per hour. मतलब इन्हें अगर आप गाड़ी तेज चलाओगे तो पेट्रोल ज़्यादा खर्च होगा, डीजल ज़्यादा खर्च होगा। ठीक है, अब बोल रहे हैं कि अगर ये 50 किलोमीटर पर आवर की गाड़ी पे चलाता है मतलब, है ना, तो एक लीटर में इसकी गाड़ी कितनी चलेगी, 19.5 किलोमीटर, तो 10 लीटर में 195 चलेगी, पॉइंट हटा देते हैं, है ना। अब देखो इतना आ गया। अब ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। अब क्या हुआ, सेम किलोमीटर में अगर ये 70 पे चला लेता तो 30% मोर डीजल लगता, यानी 10 का 30% 3, यानी 13 लीटर लगता सेम 195 किलोमीटर जाने में। और ये कौन सी स्पीड पे था, 50 किलोमीटर पर आवर पे। और ये अब हम किसकी बात कर रहे हैं, 70 किलोमीटर पर आवर की। जो कितने आसान तरीके से समझा दिया। तो क्या बोला है, how far truck travel 10 litre 70, अब 13 लीटर में इतना तो 10 लीटर में कितना चलेगी गाड़ी, तो 195 इंटू 10 अपॉन 13, सिंपल था, किलोमीटर, 150 किलोमीटर, ऑप्शन सी। देखो विद इन 1 मिनट में सॉल्व कर लिया। ठीक है, उम्मीद है पसंद आया होगा सॉल्यूशन। सिक्स्थ, देखो इस क्वेश्चन को करने का सबसे आसान तरीका बताऊँ, सबसे ही आसान। 7 कंसेक्यूटिव इंटीजर है, 1 2 3 4 5 6 7, नाम भी लिख दो, यानी 1 2 3 4 5 6 7। एवरेज ऑफ फर्स्ट 5, इनका बीच का नंबर होगा 3 इज एन। ठीक है, एवरेज ऑफ ऑल 7, इन पूरे में बीच का नंबर कौन सा हो जाएगा, 4, यानी अगर ये 3 था तो ये 4 हो गया, 1 से इंक्रीज हो गया, तो अगर एन था तो एन प्लस वन हो जाएगा, खत्म, ऑप्शन बी। एक सेकेंड, ठीक है, इतनी जल्दी ये क्वेश्चन कर सकते थे, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं। अगर हम बिल्कुल बेसिक्स पे जाएं तो हम कोई भी क्वेश्चन बहुत आसानी से कर सकते हैं। लाइक सेवन्थ क्वेश्चन, एक्स हमें दिया हुआ है ग्रेटर देन है minus two, oh sorry plus two, और वाई इज ग्रेटर देन है माइनस वन, इनमें से कौन सा सही होगा? ठीक है, अच्छा एक काम करते हैं, इधर 2 है, ठीक है, इसको भी अगर टू बना दूं तो two y should be greater than minus two होगा, है ना। अच्छा इधर तो प्लस टू है, माइनस टू के केस में क्या हो जाएगा, अगर माइनस दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दूं तो minus x should be less than minus two हो जाएगा, है ना। साइन चेंज कर दें तो साइन, ये बीच का साइन भी चेंज हो जाता है, है ना। अब देखो माइनस टू से छोटा है माइनस एक्स और माइनस टू इससे छोटा है, मतलब two y should be greater than क्या होगा, minus x. Two y should be greater than minus x, option B में दिख गया। पूरा डिराइव ही कर लिया। अब कई बच्चे इसमें होंगे वो एक्स और वाई की वैल्यूज इमेजिन करेंगे, तो ज़्यादा इमेजिन करेंगे तो हो सकता है आंसर गलत लगा दें, तो प्रोसेस से जाओगे एक सेकंड में हो जाएगा। एक सेकंड मतलब थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स में ये क्वेश्चन आपका हो जाता। Eighth question, one red flag, red one है, वाइट कितने हैं थ्री और ब्लू कितने हैं टू। लाइन में जमाने, हम ऐसे जमा लेते हैं, है ना। कितने हो गए सिक्स। ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से समझाऊंगा इसको। हो गए सिक्स, है ना। No two adjacent are same colour, ठीक है। टू एंड्स, दोनों एंड पे भी डिफरेंट, यानी ये वाला और ये भी डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से देखना, वाइट अगर है, है ना, वाइट तीन है, मतलब अगर टॉप से शुरुआत करूं तो ये एक छोड़ के कम से कम ये देना पड़ेगा या ये, एक की पॉसिबिलिटी ये है, या इसको यहीं पे रहने दो, इसको एक और छोड़ के लिखते हैं, फिर इधर, लेकिन टॉप और बॉटम पे सेम नहीं होना चाहिए, एंड पे सेम नहीं, तो ये पॉसिबिलिटी गलत हो गई। तो ऊपर वाले में तो एक ही आएगा। एक और क्या हो सकती है, अगर मैं सेकंड से चालू करूं, एक पॉसिबिलिटी ये हो गई, तो दो पॉसिबिलिटी है वाइट को लगाने की, मेन वाइट ही था। अब ये जो थ्री बचे हैं, दो ब्लू एक रेड, कैसे भी लगा दो, है ना, तो कैसे भी लगा दो तो फैक्टोरियल थ्री तरीके हैं, लेकिन ब्लू कितने टू, तो फैक्टोरियल टू से डिवाइड करना पड़ेगा। सेम इधर condition, factorial three by factorial two, तो थ्री प्लस थ्री सिक्स वेज होंगी, है ना। कैसे, यहाँ तो ब्लू रेड रेड या ब्लू, नहीं ब्लू इधर आ गया था, रेड ब्लू रेड या blue red red, three possibility थी, सिमिलर थ्री इधर बन जाएंगी, ठीक है। तो फैक्टोरियल थ्री बाय फैक्टोरियल टू इस कारण किया था, ठीक है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। Ninth question, ऐसे set of integer such that x की वैल्यू 100 से 200 में है, बोथ इंक्लूडिंग x odd है, ठीक है, और 3 से डिवाइड हो रहा है, 7 से नहीं हो रहा। पहले 3 पे कंसंट्रेट करते हैं, तो 1 0 2 एक 3 से डिवाइड हो जाता है, सम ऑफ डिजिट्स देख लो, लेकिन ये तो इवन नंबर हो गया, मत लो। 105 ले लो, 3 ऐड कर दो, ऑड नंबर भी है और 100 से 200 के बीच में भी हो गया। अब इसमें कॉमन डिफरेंस 6 6 का लेते जाओ, तो 1 1 1, फिर 1 1 7, ये सब 3 से डिवाइड होंगे और ऑड नंबर भी होंगे। लास्ट क्या होगा, 195, है ना। 3 का डिविजिबिलिटी रूल सेम होता है, सम ऑफ डिजिट्स तो जल्दी जल्दी हम लिख सकते थे। अरे ये टोटल कितने नंबर्स हो गए, हमें वो फॉर्मूला भी पता है, L is equal to A plus N minus one into D. L क्या 195 माइनस ए कर दो 105 अपॉन डी कर दो, कॉमन डिफरेंस 6 का है, प्लस 1 कर दो तो एन आ जाएगा, तो कितना आएगा 90 बाई 6, 15 प्लस 1 16, एन की वैल्यू आ जाएगी 16। जज्बाती होके जल्दी में 16 आंसर मत लगा देना, क्योंकि अभी हमने ये पॉइंट का यूज़ नहीं किया है, ठीक है। 7 से डिवाइड नहीं चाहिए हमें, तो 1057 से डिवाइड होता है, एक 105 आ जाएगा। अच्छा, 7 और 3 का एलसीएम क्या होगा, 21, हर 21 का डिफरेंस ले लेंगे, तो इसमें 21 ऐड करूंगा तो इवन नंबर आ जाएगा, तो 21 की जगह 42 ऐड करो क्योंकि ऑड नंबर ही चाहिए। अगला नंबर क्या हो जाएगा, 147, इसमें फिर से 42 ऐड कर दो, अगला नंबर क्या आ जाएगा 189, अगला 42 ऐड करूंगा तो 200 के ऊपर निकल जाएगा। तो ये 3 नंबर्स ऐसे होंगे जो 7 से भी डिवाइड होंगे, तो 16 में से ये 3 हमें हटा देना था। फाइनल आंसर क्या आ जाता, 13, ऑप्शन डी। ठीक है, तरीका समझ में आ गया कैसे करना है। ठीक है, तरीका पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करो। सब्सक्राइबर यार कम से कम CAT तक 25 के, के तो ऊपर ले जाओ, इतना तो मेरे लिए कर ही सकते हो। 10th oral कर लिया होगा। एक्स वाई जेड इंटीजर्स हैं, ऑड भी हैं पॉजिटिव भी हैं, ऑड है मतलब, ठीक है। Which of the following can not be true, can not, देखो ऑड का मल्टीप्लिकेशन हमेशा ऑड होगा, और मल्टीप्लिकेशन की बात हुई तो पावर भी कितनी भी चढ़ा लो ऑड ही होती है, ऑड की पावर। तो पहला तो सही है, सही है, हमें गलत बताना है, ठीक है। अब ऑड और ऑड का जो डिफरेंस होगा वो हमेशा ही 1 हो जाएगा। कंफ्यूजन हो तो एक ऑड नंबर 3 मान लो, एक 1, 3 माइनस 1 2 होता है ना, मतलब डिफरेंस इवन होगा, और 3 प्लस 1 भी इवन होगा, यानी ऑड का चाहे डिफरेंस देखो चाहे एडिशन देखो, दोनों इवन होगा। और इवन को किसी से भी मल्टीप्लाई कर लो, रिजल्ट तो इवन ही आना है, मतलब ये भी सही है।
अब देखो odd plus odd even, even में से ऑड गया, जैसे कोई भी इवन नंबर ले लो फोर, फोर में से कोई भी एक ऑड नंबर माइनस कर दो थ्री, ये तो ऑड हो गया। अच्छा, लेकिन ये ऑड प्लस ऑड इवन हो गया, और इवन को किसी से भी मल्टीप्लाई कर दो रिजल्ट इवन आएगा, ये भी सही है। अगर तीनों सही है तो फिर डी ही गलत होगा, ऑप्शन डी लगा दो। खैर चेक कर लेते हैं, ऑड माइनस ऑड इवन, और इवन को किसी से भी मल्टीप्लाई कर दो रिजल्ट इवन आएगा। इन लोगों ने ऑड लिख के रखा है, लेकिन ये रिजल्ट क्या होता, इवन, है ना, वो गलत ही बताना था तो ऑप्शन डी। ठीक है, तो उम्मीद है फर्स्ट पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। तो अगर पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो, और हाँ, अगर इनकी पीडीएफ डाउनलोड करना और अगले पार्ट की पीडीएफ देखनी हो तो आप रेगुलरली हमारी वेबसाइट CAT IPMAT dot com slash M B A पे विजिट करते रहिएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। ठीक है, तो thanks for watching this video.